दोस्तों नमस्कार, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फेसबुक में या फेसबुक पेज में आप रील्स अपलोड करके आसानी से पैसा कैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिएगा और सीखिए फेसबुक या फेसबुक पेज में रील्स अपलोड करके आसानी से पैसा कमाने की पूरी प्रोसेस। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहले आप इन्हें देखिए, इन्होंने ये वीडियो फेसबुक पर अपलोड किया और फेसबुक देखने वाले लोगों ने इन्हें अभी तक 1600 स्टार्स दिए हैं। अब 1600 स्टार्स का मतलब समझिए। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि 100 स्टार्स का बयासी रुपया होता है। इस हिसाब से बयासी गुणे सोलह बराबर तेरह सौ बारह रुपये होता है। मतलब इन्होंने अभी तक इस फेसबुक रील्स से तेरह सौ बारह रुपए की कमाई कर चुके हैं। तो दोस्तों कुछ इसी तरह से आप भी फेसबुक पर रील्स या पोस्ट डालकर अर्निंग कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको अपने फेसबुक प्रोफाइल को प्रोफेशनल मोड पर चेंज करना होगा या एक फेसबुक पेज बनाना होगा। और जैसे ही आपके फेसबुक प्रोफाइल या फेसबुक पेज में एक हज़ार फॉलोवर हो जाएंगे तो आपको फेसबुक की तरफ से एक ऐसा नोटिफिकेशन भेजा जाएगा। लिखा हुआ है you can now earn money from the stars that you receive, मतलब अब आप प्राप्त सितारों से पैसा कमा सकते हैं। तो हमें इस नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लेना है। नोटिफिकेशन पर क्लिक करने के बाद हमें ऐड पे आउट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। ऐड पे आउट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ लीगल फर्स्ट नेम के ऑप्शन पर हमें अपना फर्स्ट नेम डाल देना है और नीचे लीगल सर नेम पर हमें अपना सर नेम डाल देना है। नीचे अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है और नीचे अपनी कंट्री डालते हुए नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर एक बार फिर से अपनी कंट्री का नाम डालते हुए नीचे बिजनेस टाइप में इंडिविजुअल डालेंगे और नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही हम अगले पेज पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर एक बार फिर से लीगल फर्स्ट नेम डालेंगे और नीचे लीगल मिडिल नेम पर आपका मिडिल नेम है तो डालें, अन्यथा न डालें। एक बार फिर से नीचे लीगल सरनेम पर अपना सरनेम डालना है। और अब मैं इस पेज को नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ। नीचे date of birth, primary address, city town में जिले का नाम, नीचे अपने स्टेट का नाम और नीचे पोस्टल पिन डालते हुए पेज को नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ। पोस्टल पिन के नीचे अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर के नीचे ईमेल एड्रेस डाल देना है। यहाँ परमानेंट अकाउंट नंबर के ऑप्शन पर अपना पैन कार्ड नंबर डाल देना है। V A T slash G S T के ऑप्शन पर कुछ नहीं डालना है क्योंकि ये ऑप्शनल है। नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करते हुए इस बॉक्स पर टिक करना है और नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है।
नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही हम अगले पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर हमें मैनुअली लिंक बैंक अकाउंट के सामने वाले बॉक्स पर टिक कर लेना है। मैनुअली लिंक बैंक अकाउंट के सामने वाले बॉक्स पर टिक करने के बाद नीचे हमारा बैंक जिस कंट्री में है उस कंट्री का नाम डालना है। कंट्री का नाम डालने के बाद नीचे अकाउंट होल्डर नेम डालना है। अकाउंट होल्डर नेम डालने के बाद नीचे हमें स्विफ्ट कोड डालने का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर हम अपने बैंक का स्विफ्ट कोड डाल देंगे। किसी भी बैंक का स्विफ्ट कोड कैसे पता करना है वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगी। स्विफ्ट कोड डालने के बाद नीचे अपना अकाउंट नंबर डाल देना है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, लिंक your PayPal account के सामने वाले बॉक्स पर टिक नहीं करना है। और अब लिंक पे आउट मेथड के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। लिंक पे आउट मेथड के ऑप्शन पर क्लिक करते ही हम अगले पेज पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर हमें ऐड टैक्स इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। ऐड टैक्स इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें जारी रखें के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ एक बार और जारी रखें के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों अगले पेज पर हमें टैक्स इंफॉर्मेशन की जानकारी फिलअप करना है। Are you a US citizen के नीचे हमें नो के सामने वाले बॉक्स पर टिक कर लेना है। और अब इस पेज को थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल ऑन कर रहा हूँ और are you acting as an के नीचे नो के सामने वाले बॉक्स पर टिक करना है। और अब नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही हम अगले पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर हमें कंट्री ऑफ सिटीजनशिप के सामने वाले एरो पर क्लिक कर लेना है और अपने कंट्री के सामने वाले बॉक्स पर टिक कर लेना है। कंट्री का सिलेक्शन करने के बाद I have a US TIN के ऑप्शन को छोड़ देना है। यदि आपके पास यूएस पैन कार्ड है तो ही टिक करना है, नहीं तो नहीं करना है। और अब नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही एंटर your address का पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको अपना एड्रेस डिटेल अच्छे से फिल करते हुए नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। आगे आपको ऐड your mailing address का पेज मिलेगा। तो यहाँ ऐड your mailing address के नीचे वाले बॉक्स पर टिक कर लेना है और नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद location of where services are और will be physically performed के ऑप्शन पर 0% of services will be physically performed inside the United States के सामने वाले बॉक्स पर टिक करना है और नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देने लग जाएगा। यहाँ पर हमें I consent to provide electronic signature for the information provide as के सामने वाले बॉक्स पर टिक करना है और इस पेज को नीचे की तरफ स्क्रॉल ऑन करते हुए I certified that I have the capacity to sign for the person identified on line 1 of this form के सामने वाले बॉक्स पर टिक करना है और नीचे अपना पूरा नाम अच्छे से डाल देना है। पूरा नाम डाल देने के बाद नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद टैक्स इंफॉर्मेशन फॉर्म जो हमने फिलअप किया है वो दिखाई देने लग जाएगा। तो हम इसे एक बार अच्छे से चेक कर लेंगे और नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करते हुए सबमिट फॉर्म के ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। सबमिट फॉर्म के ऑप्शन पर क्लिक करते ही your tax information is completed, your tax information has been validated successfully का मैसेज आ जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप किसी भी फेसबुक पेज का टैक्स इंफॉर्मेशन फॉर्म आसानी से फिलअप कर सकते हैं। वीडियो में कहीं कुछ समझ में ना आया हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं या Whatsapp Message भी कर सकते हैं। नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा। और भी इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।